Hello and welcome to MASTER Q. Here we discuss mysterious why, logically why things are happening, topics related to electrical engineering and aim to crack competitive exams. To stay tuned, hit the subscribe button and press the bell icon.
तो इस वीडियो में हम लोग रीजनिंग का एक टॉपिक देखेंगे जो कि है लॉजिकल VENN diagram. ठीक है, इससे पहले मैं आपको एक एडवाइस देना चाहूँगा कि यदि आपने अभी तक सिलोजिज्म का मेरा लेक्चर नहीं देखा है तो आप उसे देख लीजिए, आपको इस लेक्चर को समझने में बहुत ही आसानी होने वाला है। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि ये VENN diagram होता क्या है। VENN diagram आपका कोई ज्योमेट्रिकल फिगर का एक सेट हम लोग बनाते हैं जो कि डिफरेंट एलिमेंट के बीच का रिलेशन को डिफाइन कर रहा होता है कि उसके बीच किस तरह का रिलेशन है। इसमें हम लोग डिफरेंट ज्योमेट्रिकल शेप्स का यूज़ करते हैं। आइए देखते हैं इसका VENN diagram का टाइप क्या क्या है। तो VENN diagram basically two types के होते हैं। सबसे पहला टाइप का जो क्वेश्चन आता है वो आता है identification of relation based Venn diagram. इसमें क्या होता है कि आपको कुछ कुछ एलिमेंट्स दे दिए गए होते हैं, आपको उसके बीच का रिलेशन पहले फाइंड आउट करना होता है और उसके अकॉर्डिंग आपको फिर VENN diagram बनाना होता है। दूसरा टाइप है आपका analysis based Venn diagram. Analysis based Venn diagram में क्या करना होता है आपको, इसमें आपको ऑलरेडी आपका फिगर दिया हुआ है, एक VENN diagram दिया हुआ है और उससे आपको एक एनालिसिस करना होता है और उसके अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चंस के आंसर करने होते हैं। देखिए इसका एक एग्जांपल दिखाता हूँ आपको। इसमें देखिए ये आपका एक VENN diagram दिया गया है जिसमें से कि आपका ट्रायंगल है, सर्कल है, रेक्टेंगल है। इसमें आपको क्वेश्चन पूछ रहा है find out the number that lies inside all figures. इसमें आपको बोला जा रहा है कि कोई एक ऐसा नंबर फाइंड आउट कीजिए जो कि सभी फिगर्स के अंडर लाई करते हों। तो ऐसा नंबर कौन सा है? देखिए सबसे पहले किसी एक फिगर को पकड़ लीजिए, मैंने ट्रायंगल को पकड़ लिया। तो ट्रायंगल में कौन कौन से नंबर है? नाइन है, फाइव है और टू है। ठीक है, इसके बाद रेक्टेंगल में भी इन तीनों में से कॉमन क्या है? रेक्टेंगल में कॉमन है टू। इसके बाद सर्कल में इस दो तीनों में कॉमन क्या है? सर्कल में कॉमन है फाइव और टू। तो तीनों में कॉमन क्या हुआ? सिर्फ टू कॉमन हुआ, तो टू इसका आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपको इसके आंसर करने होते हैं। चलिए अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस देखते हैं जो प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं। ये क्वेश्चन आपका एसएससी में पूछा गया 2013 में। इसमें आपसे बोला गया है कि मैमल, डॉग और बैट के बीच का रिलेशन यहाँ पे जो चार VENN diagram है इसमें से कौन इंडिकेट कर रहा है। तो सबसे पहला चीज़ है कि देखिए आपका जो मैमल है उसी के अंदर आपका डॉग भी आता है क्योंकि डॉग एक मैमल है। साथ ही साथ बैट, बैट भी एक मैमल है। आपको ये चीज़ याद रखना चाहिए कि बैट एक मैमल है, ठीक है, क्योंकि बैट जो होता है वो अपने बच्चों को दूध पिलाता है।
और साथ ही साथ ये एकमात्र है जो कि उड़ने वाला मैमल है, नहीं तो सभी मैमल्स धरती पे चलते हैं, ठीक है। तो देखिए एक सर्कल बनेगा आपका मैमल्स के लिए, और मैमल के ही अंदर आपका डॉग आते हैं। डॉग के अंदर बैट आएगा क्या? नहीं, बैट जो है वो मैमल के अंदर है लेकिन डॉग के अंदर नहीं है, तो कुछ अलग बनेगा साइड में, ठीक है। तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, ठीक है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जब एसएससी फर्स्ट टाइम आंसर को पब्लिश की थी तो आपका आंसर दे दिया था ए, उन्होंने बैट को बाहर निकाल दिया था, लेकिन फिर बाद में आंसर को रिवाइज करके उसका आंसर को सही किया गया था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें पूछा गया है कि सोडा वाटर, मिनरल वाटर और लिक्विड, ये तीनों के बीच क्या रिलेशन है बताइए। तो देखिए लिक्विड के ही अंदर आपका मिनरल वाटर आता है और लिक्विड के ही अंदर सोडा वाटर भी आता है, लेकिन मिनरल वाटर और सोडा वाटर एक ही है क्या? नहीं है, अलग अलग है। मिनरल वाटर के अंदर सोडा वाटर आता है? नहीं। सोडा वाटर के अंदर मिनरल वाटर आता है? नहीं। मतलब है कि एक आपका लिक्विड का सर्कल होगा और लिक्विड के अंदर आपका सोडा वाटर होगा, लेकिन सोडा वाटर जो होगा वो मिनरल वाटर से अलग होगा बट लिक्विड के अंदर होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है उसमें आपसे पूछा गया है कि प्रॉफिट, डिविडेंड और बोनस, ये तीनों के बीच का रिलेशन बताइए। ये क्वेश्चन आपका बीएसएससी में पूछा गया था 2015 में। तो ये तीनों के बीच का रिलेशन क्या है? देखिए आप किसी कंपनी में जब शेयर लगाते हैं तो उससे जो आपका प्रॉफिट होता है, कंपनी को जो प्रॉफिट होता है उसी से आपका डिविडेंड मिलता है। डिविडेंड क्या है? जितना आप शेयर लगाएँ उसके अकॉर्डिंग जो आपका प्रॉफिट बन रहा है वो आपको दिया जाएगा, वही आपका डिविडेंड है। और उसी प्रॉफिट से जो एम्प्लॉयज़ हैं उसमें आपका बोनस भी बांटा जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि आपका जो डिविडेंड बन रहा है उसको काट के बोनस बांट दिया जाएगा, ठीक है। तो प्रॉफिट आपका जो है वो मेन कंपनी का, उससे आपका डिविडेंड मिला और साथ ही साथ उन्होंने अपने एम्प्लॉय को बोनस भी दिया। तो इस तरह का जो फिगर है वो आपका सही हो जाएगा। तो ये आपका ऑप्शन डी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें बोला गया है कि करेंसी, रूपी और डॉलर के बीच में रिलेशन बताइए। तो आपको पता होना चाहिए कि रुपया जो है ये भी आपका एक करेंसी है और साथ ही साथ जो डॉलर है ये भी आपका एक करेंसी है। लेकिन ऐसा नहीं है कि डॉलर जो है वो रुपया है या फिर रुपया जो है वो डॉलर है। तो इसमें भी सेम उसी टाइप का आएगा कि एक करेंसी का बड़ा सर्कल होगा, उसके अंदर आपका एक रुपए का सर्कल होगा और दूसरा डॉलर का सर्कल होगा, लेकिन ये दोनों के बीच में कोई रिलेशन नहीं होगा।
नेक्स्ट जो आपका है उसमें है कि ग्रेनाइट, ट्री और वाटर, ये तीनों के बीच में रिलेशन बताइए। तो ग्रेनाइट जो होता है वो तो बम के जैसा चीज़ है, फोड़ने का चीज़ है, वो तो अलग होगा। ग्रेनाइट ट्री नहीं हो सकता है क्योंकि ग्रेनाइट जो पॉल्यूशन करता है, ट्री तो हमें पॉल्यूशन से बचाता है, एकदम डिफरेंट चीज़ है दोनों, ठीक है। ट्री आपका मैनमेड नहीं है, ग्रेनाइट आपका मैनमेड है, तो ये दोनों अलग हो गए। इसके बाद वाटर है, ट्री और वाटर एक दूसरे से अलग अलग हैं। ट्री और वाटर ठीक है, वाटर का कंजप्शन होता है ट्री को बड़ा करने के लिए, लेकिन अलग अलग हैं, दोनों सेम चीज़ नहीं है ना, तो वो अलग होंगे, ठीक है। तो ये तीनों जो अलग अलग जिस फिगर में दिखाया जा रहा है तो वहाँ पे वो फिगर आपका सही हो जाएगा, तो ऑप्शन सी जो है आपका वो सही हो गया। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इस पर बोला जा रहा है कि यहाँ पे फिगर दिया गया है, इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ पढ़ने वाले के लिए अलग अलग सर्कल दिए गए हैं। आपको यहाँ पे एनालिसिस करना। अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, अभी तक हम लोग VENn diagram को बना रहे थे, जो मैंने बताया था कि रिलेशन वाला क्वेश्चन है, टाइप वन, टाइप वन का क्वेश्चन अभी तक आ रहा था, इसमें टाइप टू का क्वेश्चन फर्स्ट टाइम आया। तो इसमें आपको तीन सर्कल दे दिए गए हैं, उसमें से बोला गया है कि identify the region which represent students who study both physics, chemistry but not mathematics. तो यहाँ पे देखिए फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों के लिए कॉमन क्या है, फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों के लिए कॉमन ये वाला पार्ट है आपका टी और यू, क्योंकि फिजिक्स का ये सर्कल गया हुआ है और केमिस्ट्री का ये सर्कल है, तो दोनों के बीच में आपका आ गया टी और यू। लेकिन ये दोनों में जो कॉमन आया टी और यू, इनमें से कौन ऐसा है जो मैथ वाले सर्कल में नहीं आ रहा। तो मैथ का सर्कल में आपका देखिए ये जो मैथ का सर्कल है इसमें आपका यू आ जा रहा लेकिन टी नहीं आ रहा, तो टी आपका सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये टी जो स्टूडेंट्स हैं वो आपका मैथ नहीं पढ़ रहे हैं, फिजिक्स और केमिस्ट्री को सिर्फ पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर है, क्वेश्चन नंबर ये वाला एलेवन, इसमें बोला गया है कि ये जो फिगर दिया गया है इसमें आपका पोस्ट ग्रेजुएट, ग्रेजुएट और ऑफिसर्स के बारे में दिखाया गया है। आपसे पूछ रहा है कि which part represent all officers who are graduate and post graduate. मतलब सबसे पहला कंडीशन है कि वो ऑफिसर होना चाहिए, तो ऑफिसर का सर्कल ये है, तो ऑफिसर कौन कौन है, सी है, एफ है, जी है और ई है। साथ ही साथ बोल रहा है कि वो ग्रेजुएट भी होना चाहिए, तो ग्रेजुएट कौन कौन है इसमें से, इसमें से ई और जी जो है वो ग्रेजुएट हैं। लेकिन इसके बाद आपसे बोलता है कि वो पोस्ट ग्रेजुएट भी होना चाहिए, तो पोस्ट ग्रेजुएट इसमें से कौन है, पोस्ट ग्रेजुएट आपका सिर्फ और सिर्फ जी आ रहा है, ठीक है। ये तीनों में से कॉमन कौन आया, सिर्फ और सिर्फ जी, तो आपका इसका सही आंसर हो जाएगा जी।
जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें आपको बोला गया है कि मैनेजर, लेबर यूनियन और वर्कर, ये तीनों के बीच में क्या रिलेशन है बताइए। तो यहाँ पे देखिए जो वर्कर्स होते हैं, ठीक है, वो लेबर यूनियन के अंदर आएंगे क्या? ज़रूरी नहीं है, क्योंकि वर्कर जो है वो लेबर यूनियन को बना रहे हैं, ठीक है, उसमें से कुछ वर्कर होंगे जो बाहर होंगे। तो सबसे पहला सर्कल होगा वर्कर का, इसके अंडर आपका कुछ लोग होंगे जो लेबर यूनियन में होंगे, ठीक है, ये वर्कर का सर्कल, ये लेबर यूनियन का सर्कल। लेकिन मैनेजर जो है वो क्या लेबर यूनियन में आएगा? नहीं। आपको ये चीज़ याद रखना है कि जो मैनेजर होते हैं वो लेबर यूनियन में नहीं होते। यदि आप फ्यूचर में किसी जगह पे मैनेजर पोस्ट पे जाएं, किसी मैनेजरियल पोस्ट पे, तो आप कभी भी लेबर यूनियन में जाके शामिल नहीं हो सकते। हाँ, मैनेजर्स भी अपना यूनियन बना लेते हैं, लेकिन आप लेबर यूनियन में नहीं होंगे, तो मैनेजर यहाँ पे अलग होगा, ठीक है। तो ये वाला जो फिगर बना हुआ है इस टाइप का, वो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। ऐसा फिगर किसमें बना हुआ है? ए में, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा इसके लिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें बोला गया है कि which one of the following diagram represent the correct relation among teacher, educated और एम्प्लॉयड। तो टीचर भी होना चाहिए, एजुकेटेड भी होना चाहिए और एम्प्लॉयड भी होना चाहिए। तो देखिए सबसे पहला चीज़ है कि जो टीचर्स हैं वो एजुकेटेड हैं, तभी तो वो टीचर बने हैं। तो सबसे पहला जो सर्कल बनेगा वो बनेगा आपका एजुकेटेड के लिए, और जितने भी एजुकेटेड लोग हैं उसमें से कुछ ही लोग हैं जो टीचर होंगे, सारे लोग तो टीचर होंगे नहीं, कुछ लोग अपना कुछ और काम कर रहे होंगे। और जितने टीचर्स हैं उसमें से कुछ टीचर ऐसे भी होते हैं जो फ्री में पढ़ा रहे होते हैं, ठीक है, सेवा। और कुछ एजुकेटेड लोग ऐसे होते हैं जो अनएम्प्लॉयड होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं। इसके बाद कुछ लोग होते हैं जो एम्प्लॉयड होते हैं, वो टीचर भी हो सकते हैं जो एम्प्लॉयड हैं, वो हो सकते हैं कि एजुकेटेड है और एम्प्लॉयड हैं, वो हो सकता है कि अनएजुकेटेड हैं तब भी एम्प्लॉयड हैं। मतलब वो तीनों चीज़ों में से कुछ भी हो सकता है। तो ये आपका टीचर है, ये आपका एजुकेटेड पर्सन का सर्कल है, और ये आपका जो है ये एम्प्लॉयड का सर्कल है। तो इस तरह का जो सर्कल बना हुआ है फिगर, वो फिगर आपका सही होगा। तो ऐसा बना हुआ आपका ऑप्शन डी में, तो ये आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो लेक्चर को यहीं ख़त्म करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।